चुनाव में हम प्रभारी बनाए गए हैं और सह प्रभारी ये संदीप सिंह पटेल विधायक जी हैं। हमारे पास ऐसी कोई सूचना नहीं है। प्रेस मीडिया में या प्रिंट मीडिया में हो सकता है कि उन्हें कोई खबर हो या मनगढ़ंत चला रहे हों, लेकिन हमारे पास कोई ऐसी खबर नहीं है और हमारे कैंडिडेट ने नामांकन कर दिया है।
तो Congress करती रह गई अपना दावा और खेल गई सपा। जी तमाम सवालों और सस्पेंस के बीच Phulpur seat पर खेल हुआ। दरअसल कल शाम से ही फूलपुर उपचुनाव को लेकर तमाम चर्चाएं सोशल मीडिया पर चल रही थीं। चर्चाएं कि Congress ने सीट शेयरिंग को लेकर दो टूक संदेश अपने अलायंस पार्टनर सपा को दे दिया कि दो सीटों से बात नहीं बनने वाली, खैर और गाजियाबाद के साथ फूलपुर भी चाहिए। खबर आई कि खुद राहुल गांधी ने akhilesh yadav से फोन पर बात की और Phulpur seat पर Congress और सपा में समझौता हो गया। कहा गया कि Congress सबसे ज्यादा Phulpur seat चाहती है, जो सपा ने उसके खाते में डाल दिया और दोपहर तक इसका आधिकारिक ऐलान भी हो जाएगा। वहीं इन तमाम चर्चाओं के बीच सपा उम्मीदवार मुज्तबा सिद्दीकी ने नामांकन दाखिल कर दिया। मुज्तबा सिद्दीकी के नामांकन में akhilesh yadav के एकदम खासम खास बड़े दलित चेहरे और सपा राष्ट्रीय महासचिव इंद्रजीत सरोज भी शामिल हुए। इस दौरान इंद्रजीत सरोज ने बड़ा दावा कर दिया।
चुनाव के समीकरण हमारे पक्ष में हैं और अभी लोकसभा के चुनाव जो दो हज़ार चौबीस में हुए हैं उसमें हमारे कैंडिडेट जो अमरनाथ सिंह मौर्य थे वो अट्ठारह हज़ार वोट से चुनाव वहां पर जीते थे। जनता ने जनादेश Samajwadi Party को दिया है और वो जनादेश आज तक कायम है और सारे लोग मन बनाए बैठे हैं। यहाँ पर उपचुनाव में जीत हमारी होने जा रही है और हमारे सभी पदाधिकारी, सभी कार्यकर्ता वहाँ पर पूरी मुस्तैदी से काम कर रहे हैं।
बड़ी अफवाह है कि Phulpur seat से Congress भी यहाँ पर अपनी दावेदारी कर रही है।
हाँ, देखिए, चुनाव में हम प्रभारी बनाए गए हैं और सह प्रभारी ये संदीप सिंह पटेल विधायक जी हैं। हमारे पास ऐसी कोई सूचना नहीं है। प्रेस मीडिया में या प्रिंट मीडिया में हो सकता है कि उन्हें कोई खबर हो या मनगढ़ंत चला रहे हों, लेकिन हमारे पास कोई ऐसी खबर नहीं है और हमारे कैंडिडेट ने नामांकन कर दिया है। गठबंधन में कोई है, ये तो बहुत छोटी बात है। जो है देश लेवल पर जब इंडिया गठबंधन कर चुका है अलायंस और उन्होंने करिश्मा दिखाया भी है, तो ये अलायंस कायम रहेगा, सत्ताईस तक अभी कायम रहेगा और इंडिया गठबंधन टूटने वाला नहीं, ना कोई मनमुटाव है एक दो सीटों को लेकर के।
तो सपा के राष्ट्रीय महासचिव इंद्रजीत सरोज ने Congress से मनमुटाव की चर्चा का खंडन करते हुए कहा कि हमारे प्रत्याशी ने नॉमिनेशन किया है, लेकिन गठबंधन रहेगा। दावा सत्ताईस तक इंडिया अलायंस के सपा और Congress के मजबूत गठजोड़ का किया जाता है। लेकिन सवाल बड़ा है कि अब क्या करेगी Congress या फिर Samajwadi Party Congress को कैसे मनाएगी। प्रयागराज से पंकज श्रीवास्तव की रिपोर्ट, यूपी तक।